नमस्कार दोस्तों, आज के हम वीडियो में बात करेंगे शिक्षक भर्ती में डीएलएड कोर्स होगा मान्य। जी हाँ दोस्तों, आज वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जिन भी अभ्यर्थियों ने डीएलएड कोर्स किया हुआ है तो उनके लिए एक राहत भरी खबर है, शिक्षक भर्ती में डीएलएड कोर्स को मान्यता दे दी गई है। तो चलिए दोस्तों, करते हैं वीडियो प्रारंभ। चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा लें, जिससे हमारे द्वारा जो भी वीडियो आए उसका सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, आज की न्यूज़ है, शिक्षकों की भर्ती में अब 18 महीने का डीएलएड कोर्स होगा मान्य। पढ़ लेते हैं पूरी खबर क्या है। राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान एनआईओएस का 18 महीने का डीएलएड कोर्स अब शिक्षकों की भर्ती में मान्य होगा। मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने गुरुवार को शिक्षकों के साथ चर्चा में लंबे समय से चले आ रहे इस विवाद का पटाक्षेप कर दिया। साथ ही कहा कि कोर्ट के आदेश का सम्मान होगा। एनसीटी राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद को इसे लेकर निर्देश दिए गए हैं। वहीं मंत्रालय के इस फैसले ने इस कोर्स को करने वाले देश भर में करीब पंद्रह लाख शिक्षकों को भी बड़ी राहत दी है। अब वे आगे इस कोर्स के आधार पर शिक्षकों की भर्ती परीक्षा में शामिल हो सकेंगे। अट्ठारह महीने के इस डीएलएड कोर्स को लेकर विवाद की शुरुआत उस समय हुई जब बिहार सरकार की ओर से निकाली गई शिक्षकों की भर्ती में एनआईओएस से इस कोर्स को करने वाले निजी स्कूलों में शिक्षकों ने भी आवेदन किए। इस पर राज्य सरकार ने शिक्षकों की योग्यता का निर्धारण करने वाली संस्था एनसीटीई से पूछा था कि क्या एनआईओएस से 18 महीने का डीएलएड कोर्स करने वाले भी शिक्षक भर्ती के लिए योग्य हैं, जिसके जवाब में मानव संसाधन विकास मंत्रालय से जुड़ी इस संस्था ने 18 महीने के इस डीएलएड कोर्स को इसके लिए अमान्य करार दे दिया था। साथ ही कहा कि वे इसके लिए पात्र नहीं हैं। इसके बाद निजी स्कूलों में पढ़ाने वाले यह सभी शिक्षक पटना हाईकोर्ट पहुंचे। इस बीच कोर्ट ने एनसीटी से पात्र पात्रता नियमों को गलत बताते हुए इन सभी को शिक्षक शिक्षक भर्ती परीक्षा में शामिल होने की योग्य करार दे दिया। लेकिन इसके बाद भी मंत्रालय और एनसीटी इस मामले को लटकाते रहे हैं। हाल ही में ऐसा ही विवाद त्रिपुरा, उत्तर प्रदेश सहित कई राज्यों में खड़ा हो गया था। स्कूलों में पढ़ा रहे करीब पंद्रह लाख अप्रशिक्षित शिक्षकों के लिए सरकार ने 18 महीने का यह कोर्स, यह खास डीएलएड कोर्स उस समय तैयार किया जब शिक्षा के अधिकार कानून के तहत निजी और सरकारी दोनों ही स्कूलों में पढ़ाने वाले सभी शिक्षकों के लिए प्रशिक्षित होना जरूरी हो गया था। तो जी हाँ दोस्तों, तो ये जो 18 महीने का डीएलएड कोर्स है ये भी अब मान्य होगा शिक्षकों की भर्ती में। तो जिन भी अभ्यर्थियों ने ये कोर्स किया हुआ है तो उनके लिए एक अच्छी खबर है। तो 15 लाख शिक्षकों को ये राहत भरी खबर है। तो दोस्तों ये थी खबर, आपको खबर कैसी लगी हमें कमेंट करके बताइए। अधिक से अधिक वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलेंगे ऐसी एजुकेशन न्यूज़ के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।